जय हिंद स्टूडेंट्स, I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। जितने भी स्टूडेंट सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि आपके एग्जाम में पूछा जाए क्योंकि ये अभी न्यूज में है। सबसे पहले ये बात करें कि ये जो न्यूज है वो किससे रिलेटेड है, तो ये न्यूज तूफान से रिलेटेड है और ये तीन देशों में आया है, म्यांमार, लाओस और वियतनाम। ये तीन देश प्रभावित हैं और इस तूफान की वजह से ये तीनों ही देश में बाढ़ जैसी स्थिति आ चुकी है। इसी के वजह से इंडिया ने ऑपरेशन सद्भाव चलाया हुआ है। इस तूफान का नाम रखा गया है तूफान यागी। ऑपरेशन सद्भाव में क्या हो रहा है, तो ऑपरेशन सद्भाव में हमारे जो भारतीय नौसैनिक जहाज है आईएनएस सतपुड़ा, इसको काम में लगाया हुआ है और ये हमारे यहाँ से राशन, कपड़े और दवाएं लेकर के जा रहा है वहां पर मदद देने के लिए। इसके अलावा हमारे यहाँ से वायुसेना ने क्या किया है, आपदा राहत अभियान के लिए सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर विमान को लगाया है मदद देने के लिए कि जो लोग भी बाढ़ में फंसे हुए हैं उनको निकालना है। तो यहाँ पर ये जो इम्पोर्टेंट चीजें थी ये आपको बता दी गई हैं।